ओम सूर्य देवताय नमः। नमस्कार मित्रों, आपका हमारे YouTube के इस चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, इसको कंठारी के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इसको भटकटैया भी कहा जाता है। यह आपको सड़क के किनारे और ज़्यादातर आपके खेतों पर देखने को मिल जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इसको कोई जानवर नहीं खाता है, पर यह अपने में आयुर्वेदिक गुण रखता है, जिसकी वजह से आज मैं आपको इसके आयुर्वेदिक लाभ के बारे में बतलाऊंगा, जिससे आप इसके अभी तक के अगर आयुर्वेदिक लाभ के बारे में नहीं जानते हैं तो वीडियो देखने के बाद आप छोटी-छोटी बीमारियों के लिए डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे। आप अपने स्वतः से ही इन आयुर्वेदिक पौधों को पहचान करके, इनके उपयोग करने को जान करके आप अपने स्वास्थ्य लाभ ले सकते हैं और अपने छोटे-छोटे रोगों को दूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आपसे निवेदन है कि पूरा देखिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको जिस पौधे के बारे में बतलाने जा रहे हैं उसका नाम भटकटैया है। इसे कंठारी भी कहा जाता है। कंटकारी बहुत ही बहुत ही औषधीय गुण अपने में रखती है। इसके पत्ते में लंबे लंबे कांटे से युक्त होते हैं। इसके फूल नीले रंग के होते हैं, फल कच्चे हरित अवस्था में होते हैं और पकने के बाद जो होते हैं वो पी, पीले रंग के इसके पुष्प हो जाते हैं। और जब ये पक करके सूख जाते हैं तो भूरे रंग के आपको दिखने लग जाते हैं। तभी इसका प्रयोग जो होता है आयुर्वेद में किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, आज चलिए अब हम जानते हैं इसके कुछ आयुर्वेदिक और अनुभूत प्रयोगों के बारे में जिसको जिसको आप ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जिन लोगों को अस्थमा, अपच, बवासीर, कान की सूजन और पेशाब में जलन होती है, उनके लिए जो होता है भटकटैया काफ़ी फायदेमंद होता है। तो चलिए जानते हैं कि आपको कैसे उपयोग करना है। जिन लोगों के बाल झड़ रहे हैं, जिनको गंजापन की शिकायत हो गई है, काफ़ी सारी महंगी महंगी तेलों का इस्तेमाल कर लिए हैं, डॉक्टर्स को भी दिखा लिए हैं, पर आपके बाल जो है उगने का नाम नहीं ले रहे हैं, तो प्राचीन आयुर्वेदाचार्य की माने तो भटकटैया के 20 से 30 मिलीलीटर पत्ते के रस में थोड़ा सा शहद मिला करके अगर आप सिर्फ चंपी करते हैं रोजाना, तो यह आपके गंजेपन को दूर करने का कार्य करती है। और कुछ ही दिन में आप देखेंगे कि आपके बाल जो होंगे वो नए नए बाल उगना स्टार्ट हो जाते हैं। दूसरा है दोस्तों, भटकटैया के 20 से 30 ग्राम पत्तों को पीस करके उसकी लुगदी बना करके आंखों को बंद करके अगर आंखों पे अगर आप बांधते हैं, और जिन लोगों की आंखें लाल लाल सी हो गई और जिनकी आंखों के गटे पे दर्द रहती, नसों में सूजन सी रहती, लाल लाल सी हो जाती है, उनकी लालिमा को दूर करने का कार्य करती है। साथ में यह दर्द से भी निजात दिलाती है, जिसके लिए आपको किसी मेडिसिन की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और ना ही किसी ड्रॉप की आवश्यकता पड़ेगी। दूसरा दोस्तों, जिन लोगों को तेज दांत दर्द होता है, तेज दांत दर्द होता है, दांतों में कीड़े पड़ गए हो, उनके लिए यदि दांतों में दर्द हो रहा है तो कंटारी के बीज को आपको होम वाले धुएं में डाल देना और उसका धुआं जो है अपने मुंह पर लेने से यह दांतों के कीड़ों को बाहर निकाल देगा साथ में दांत दर्द से, तेज दांत दर्द से तुरंत छुटकारा भी दिला देगा। और अगर आपके दांत सड़ रहे हैं, किसी प्रकार के कोई कीट उसमें फंसा हुआ है, तो वो भी मर करके निकल जाएगा, वही दम तोड़ देगा और आपका दांत जो होगा तंदुरुस्त हो जाएगा। दर्द से निजात दिलाने के लिए आप इसकी जड़ या फिर इसके पत्ते की भी काढ़ा बना करके कुल्ला करने से यह दांत दर्द को ठीक कर देता है। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी समय ऐसा होता है कि हमारा दांत दर्द तो हो रहा है पर उस समय उसमें फल नहीं आए रहते, तो आप इसके जो है जड़ का और इसके पत्ते का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दूसरी दोस्तों एक गंभीर बीमारी है जिसको हम मिर्गी के नाम से जानते हैं। इसके लिए आप ताज़े भटकटैया के पत्तों का रस निकाल लें और इस रस को नियमित रूप से सुबह शाम नाक के छिद्र में, यानी नाक के छेद में एक से दो बूंद अगर डालते हैं तो ऐसा करने से जो मिर्गी के दौरे के आने की संभावना रहती है उसको यह दूर कर देती है। और लगातार अगर ज़्यादा दिनों तक अगर आप करते हैं इसका प्रयोग तो यह मिर्गी को पूर्ण रूप से ठीक करने का भी कार्य करती है। जी हाँ दोस्तों, मिर्गी सभी जानते हैं कि मिर्गी एक दौरा पड़ने वाली बीमारी है। इसका एलोपैथिक में किसी भी प्रकार का कोई ट्रीटमेंट अभी तक के तो नहीं है, जैसा कि मैं जानता हूं, क्योंकि एलोपैथिक दवाइयां दे जरूर देते हैं पर उससे आपके शरीर को साइड इफेक्ट होता है, मिर्गी पूरी तरीके से नहीं जाती। दवाइयां आप खाना बंद कर देते हैं, मिर्गी के दौरे आपको पुनः पड़ने लग जाते हैं। तो आप भटकटिया के पत्तों का रस जो होता है, उसका काढ़ा जो होता है, एक से दो बूंद ड्रॉप की सहायता से डाल दें नाक के छिद्रों में। तो कुछ समय तक, लंबे समय तक करें, कंटिन्यूस नहीं करना है आपको, तीन तीन दिन के अंतराल में करें, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन, जैसे आप शुरू करते हैं वैसे ही आपको ख़त्म करना है। शुरुआत में जैसे आप इसकी संख्या बढ़ाते हैं वैसे ही धीरे धीरे इसकी संख्या को आपको कम करना है। आप देखेंगे छः महीने के बाद मित्रों आपको जिन लोगों को मिर्गी की शिकायत, उनकी मिर्गी दूर हो जाएगी और उनकी मंद बुद्धि में भी विकास होने लग जाता है। दोस्तों दांत खात खुजली के लिए भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। दांत खात खुजली के लिए किसी क्रीम का उपयोग मत कीजिए, आपको रोड किनारे आसानी से भटकटैया देखने को मिल जाएगी। आप उसको जो है उसको अच्छी तरीके से जो होता है भटकटैया के फलों का उसका रस निकाल लेना और उसके रस में थोड़ा सा सरसों का तेल मिला करके अच्छी तरीके से उसको चटनी बना करके सरसों के तेल में अच्छी तरीके से पीस करके जो है मित्रों उसको दांत पे अगर लगाएंगे तो कुछ दिनों के बाद आपकी दांत की जलन खत्म हो जाएगी, खुजली खत्म हो जाएगी और दांत संपूर्ण तरीके से नष्ट और नाबूद हो जाएगा। और आपका जो है दोस्तों दांत जिस जगह से ठीक होगा, मैं गारंटी देता हूँ उस जगह पे किसी प्रकार का कोई दाग नहीं होगा। अपरस की शिकायत है जिन लोगों को तो वो भी इस प्रकार कर सकते हैं। जिन लोगों को सेहुआ की शिकायत है, यानी उनके पीठ पे, उनके पेट पे सफ़ेद सफ़ेद चिट्ठे पड़ जाते हैं, वो भी इस प्रकार अगर सेवन करेंगे तो उनके जो होंगे दाग पूरी तरीके से चल जाएंगे। अगर किसी प्रकार से आप जल गए हैं, किसी प्रकार से आपको घाव हो गया और उसका दाग पड़ने वाला है, तो उस पर भी आप लगाएंगे तो यह दाग को नहीं पड़ने देगा, बिल्कुल संपूर्ण कर देगा।
ऐसा लगेगा कि जैसे कि कभी कुछ हुआ ही नहीं था इस जगह पे। तो आप भी इस प्रकार इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, देखा आपने, ये सड़क किनारे मिलने वाली मामूली सी जड़ी बूटी आपके कितने सारे आयुर्वेदिक रोगों, आयुर्वेदिक गुणों को अपने में समाती हो और यह आयुर्वेद से आपके रोगों को नष्ट करने का कार्य करती है। तो दोस्तों, इसको सहेज करके रखिए और इसके आयुर्वेदिक लाभ को अवश्य लीजिए। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिएगा, जिससे आपको हमारे और भी आयुर्वेद से रिलेटेड वीडियो मिलते रहेंगे। आज के लिए इतना ही, कल फिर मिलेंगे किसी और आयुर्वेदिक पौधे और उसके उपचार के साथ में। तब तक इजाजत दीजिए। हर हर महादेव।